इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देख कर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी जूरो प्रास D20 Capsule SR is a combination medicine used to treat gastroesophageal reflux disease यानि की acid reflux and peptic ulcer disease by relieving the symptoms of acidity such as heartburn, stomach pain और irritation ये acid को भी बैसर करता है और पेट की परेशानी को कम करने के लिए gas को आसानी पास होने में मदद करता है जूरो प्रास D20 Capsule SR is taken without food in a dose and duration is advised by the doctor dose आपकी condition और दवा के प्रती आपके response पर निर्भर करेगी डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधी तक इस दवा का सेवन जारी रखें अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है अपनी हिल्थ के टीम को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं क्योंकि वो दवाएं इस दवा को प्रभावित या इससे प्रभावित हो सकती है सबसे सामाने साइड इफेक्ट डायरिया यानि की दस्थ, पेट में दर्ध, मूह में सूखापन, सिर्दर्ध, पेट फूलना, यानि की गैस बनना और कमजोरी है इन में से अधिकान शस्थाई होते हैं और आमतोर पर समय के साथ सही हो जाते हैं अगर आप इन में से किसी भी साइड इफेक्ट को लेकर चिंतित हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें इस दवा से आपको चक्कर या नींद आ सकती है इसलिए जब तक आप यह न जान ले कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है तब तक ड्राइव या ऐसा कोई काम न करें जिसमें मानसिक फोकस की आवशक्ता होती है यह दवा लेने के दौरान शराब पीने से बचें क्यूंकि इससे आपको अधिक नींद आ सकती है लाइफस्टाइल में परिवर्तन जैसे ठंडा दूद लेना और गरम चाय, कॉफी, मसालेदार भोजन या चॉकलिट से बहतर परिनाम पाने में मदद मिल सकती है अगर आप किड्नी या लिवर की बीमारी से पीडित हैं तो इस दवा का सेवन शुरू करने से पहले डौक्टर को सूचित करना महत्वपूर्ण है अगर आप गर्भवती हैं, गर्भधारन की योजना बना रही हैं या स्तन्पान करवा रही हैं तो भी आपको अपने डौक्टर को बताना चाहिए विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद